हेलो स्टुडेंट्स आप सबका फिर से हमारे चनल पर स्वागत है सिना तक पाट्टू का प्रक्षा फॉर्म भरने की तिथी बढ़ गही है आप जानते हैं कभी पाट्टू का फॉर्म भरा रहा है और 28 तक डेट था 28 तो गुजर गया तो चुकि संडे है कल सटर्डे ही था चुट्टी था रविदास जयनती का तो बहुत सारे लोगों का फॉर्म फिलाफ अभी बांकी रहा गया है तो पढ़ते हैं वो न्यूज बिरकुमर सिंग बेवी की ओर से सनातक पाट्टू सत्र जो है 2018-21 वाले हैं 2018 से 21 वाले पाट 1 हो गया था पाट 2 और पाट 3 दोनों इस साल होना है का परिक्षा फॉर्म भरने में विद्यार्थियों को काफी परिसानी उठानी पड़ रही है इसकी बजह वेबसाइट की तुरूटी बता जाती कुछ इसमें इरर आ गया था वेबसाइट जबकि फॉर्म भरने में आ रही परिसानियों के कारण छात्र बीवी के चकर भी लगा रहे थे दोड़ भी रहे थे और बीच में लेटर भी निकाला गया था कंप्यूटर सेंटर की तरफ से कि जो भी वहाँ पर नूतन परिसर में एक्जाम विभाग में जा रहे हैं जा हो तो जमा कर लेजिए और कम वहां पर एक्जाम विभाग के करमचारी खुद जाकर के यह काम करवाएं तो इससे बहतर क्या होगा यह तो और अच्छी बात है इस्टुटेंट को परिसानी नहीं उठाने पड़ेगी और कॉलेज के यानि वहां पर इस्टाप है एक्ज पहुच रहा है इससे बहुत समस्याइएं भी हो रही थी हलाकि बीवी ने प्रक्षा फौर भरने किती थी बढ़ाने के संकेत दिये हैं पांच मार्च तक बिना बिलम सुल्क डिट याद रखेगा पांच मार्च तक डिट बढ़ गया है और आठ मार्च तक जो है वो बिलम सुल्क के साथ भरा जाएगा पांच मार्च तक बिना सुल्क के बिना कोई बिलम सुल्क के लेट फाइन नहीं रहेगा और पांच से आठ के छे से आठ के बिच में लेट फाइन के साथ फौर्म भरा जाएगा इधर बीवी की माने तो तकनिकी कारणों से पिछले दिनों बै सालिस लाग रुपिया आ गया है तो ये आपके लिए नहीं है सभी कॉलेजाओं को कम्पूटर सेंटर द्वारा एक मार्च को लोग इन पास्वर्ट उप्लाद करा दिया जाएगा बिच में बात आ रहा ही थी कि बहुत सरी लोगों का फॉर्म भरा गया है और कहीं कहीं कुछ गलतियां हो गई है और एडिट नहीं हो रहा है अब क्या होगा दोबारा फॉर भी नहीं भरा पाएगा तो इसमें बिदार्थ्यों को चिंता करने की जुरत नहीं है एक तारीक से यानि कल से सभी कॉलेजों को लोग इन आईडिया और पास्वर्ट दे दिया जाएगा उसक बहुत ही परिशानी की बात नहीं है तो वहीं कहा गया है सभी कॉलेजों को कंप्यूटन सेंटर द्वारा एक मार्च को लोग इन पास्वर्ड उपलावद करा दिया जाएगा प्रिक्षा फॉर भरने में होने वाले परिशानी को कॉलेज प्रबंधन उस लोग इन के माध् धन्यवाद